जय हिंद। Abhyas online Class की इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो सेक्शन में हम बात करने वाले हैं छत्तीसगढ सामान्य ज्ञान एमसीक्यू, और ये इस वीडियो सीरीज़ का दोस्तों 27वां नंबर का पार्ट है। अगर आप अन्य पार्ट नहीं देखे हो तो प्लेलिस्ट में जाकर के चेकआउट कर सकते हो। CG MCQ के नाम से दोस्तों वो बना हुआ है। साथ ही साथ मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे रखा है, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हो। बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज़ होने वाला है आज का ये वीडियो, तो दोस्तों बहुत ही, अ, लास्ट तक इसको ज़रूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों एक एक करके सभी क्वेश्चन को देखते हैं और आपका कितना क्वेश्चन सही होता है नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मेरे साथ भी आप जो है नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताते जाइए कि राइट आंसर कौन सा होगा। चलिए प्रश्न देखते हैं, किस पर्व में पर, स्त्रियां निर्जला उपवास रखती है? तो ऐसा कौन सा पर्व है जिसमें स्त्रियां निर्जला अर्थात बिना पानी पिए, पानी पिए तक न, अ, वे उपवास रहती हैं, तो कौन सा वो, अ, त्यौहार है, ठीक है, कौन सा वो पर्व है? तो रामनवमी, जय कृष्ण जन्माष्टमी या फिर हरतालिका या फिर नवरात्रि। तो दोस्तों इसके लिए राइट आंसर जो हो जाएगा हरतालिका, जिसको क्या कहते हैं, तीज का पर्व भी कहते हैं। तो आप एक कंफ्यूज मत होइएगा, हलता हरतालिका और जो है हल षष्ठी। हल षष्ठी में क्या होता है, कमरछठ जो होता है उसको कहा जाता है, और हरतालिका मतलब जो तीज का त्यौहार होता है उसे कहा जाता है। हरतालिका में अपने पति की दीर्घायु के लिए कामना की जाती है, लेकिन हल षष्ठी में पुत्र की कामना, पुत्र की दीर्घायु की कामना इसमें की जाती है। तो ऑप्शन नंबर सही सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बस्तर के क्षेत्र में रैला पूजा किस त्यौहार से संबंधित है? तो भाई बस्तर में जो क्षेत्र में रैला पूजा की जाती है तो वो किस त्यौहार से संबंधित है? गोंचा से, चैत पर्व से, बस्तर दशहरा से या फिर मड़ई मेला से। तो इसके लिए दोस्तों राइट आंसर जो हो जाएगा बस्तर दशहरा से रिलेटेड है। तो जब भी रैला पूजा होती है वो जो है बस्तर के दशहरे का ही एक हिस्सा है, ठीक है। और जैसे गोंचा पर्व की बात करें तो ये बस्तर के दशहरे का ये भी हिस्सा है। चैत पर्व मतलब क्या होता है, चैत्र का जो पक्ष आता है उसमें, नवरात्रि आती है, उसमें इसमें होता है। मड़ई मेला में दोस्तों जब भी क्या होता है, निश्चित पूर्णिमा हो गया, पुन्नी जिसको कहा जाता है सामान्य तौर पर छत्तीसगढ़ी में, तो यहाँ पास मड़ई मेला का आयोजन यहाँ से स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो इसमें आया है दोस्तों बस्तर का दशहरा, तो मैं ब-, कोशिश करता हूँ दस, बस्तर का दशहरा को इसी वीडियो में टॉपिक कंप्लीट करने की, ठीक है, क्योंकि दोस्तों छत्तीसगढ़ में जो बस्तर का दशहरा होता है वो भारत में मनाए जाने वाले दशहरे से बिल्कुल अलग होता है। यहाँ पास रावण को नहीं मारा जाता, लेकिन क्या होता है इनकी जो, जो, बस्तर को मन-, दशहरा मनाने का तरीका ही कुछ अलग होता है। तो दोस्तों यह जो है, अ, श्रवण मास का जो अमावस्या होता है वहाँ से लेकर के अश्विन शुक्ल त्रयोदशी को ये हो, क्या होता है, समाप्त होता है। कुल मिलाकर के दोस्तों अगर ये बोलें कि ये कितने दिनों तक चलता है, ये 75 दिनों का तक चलता है। लेकिन अभी वर्तमान में जो हुआ था वो जो है दोस्तों, अ, पिछले वर्ष है ना, तो वो कितने दिन का हुआ था, 105 दिनों को हुआ था। 105 दिन होने का रीज़न क्या था दोस्तों, क्योंकि छत्तीसगढ़ी में जो चलने वाला जो पाक है जिसको बोला जाता है चैत्र वैशाख जेठ, तो उसमें क्या हुआ, एक मास जो है अधिक हो जाता है, ठीक है। जिस तरीके से बढ़ता है ना, जैसे कुंवार डबल हो गया, कार्तिक डबल हो गया, है ना, तो पूस इस साल डबल है बोलते हैं। तो वैसे ही जब बस्तर का दशहरा स्टार्ट हुआ है ना, आ, कौन सा, श्रवण अमावस्या, ठीक है, तो उसमें क्या हुआ, एक महीना जो है डबल आ गया, इस वजह से क्या हो गया, तीस दिन जो है दोस्तों इसमें बढ़ गया, ठीक है, मतलब दो पाख, एक कृष्ण पक्ष और एक शुक्ल पक्ष बढ़ गया, तो इस तरीके से 105 दिनों का क्या था वो बस्तर का दशहरा था, ठीक है। और अगर इसमें हम लोग मुख्य रस्म की बात करें तो वो तेरह दिन तक ही इसमें मुख्य रस्म जो है चलता है, ठीक है। अगर हम लोग बात करें उसके प्रारंभकर्ता की, तो दस बस्तर का दशहरा जो प्रारंभ हुआ है वो पुरुषोत्तम जे देव हैं, है ना, पुरुषोत्तम देव जो काकतीय वंश के हैं, वो चौदह सौ आठ से चौदह सौ थर्टी नाइन तक इन्होंने जो है शासन किया, तो इन्होंने इन्हीं के द्वारा दोस्तों ये जो है शुरुआत किया गया। अगर हम लोग इसमें प्रश्न ये भी पूछा जाता है इसका प्रथम कार्यक्रम क्या होता है, तो बस्तर के दशहरे का जो प्रथम कार्यक्रम होता है वो पाट यात्रा होता है, ठीक है, पाट यात्रा, ठीक है। अब पाट यात्रा क्या होता है कि यह बस्तर दशहरा की जो सबसे प्रथम रस्म होती है जिसमें लकड़ी की पूजा की जाती है, जिसमें रथ का निर्माण इसी लकड़ी से किया जाता है, और लकड़ियाँ जो बनाने वाला जो दायित्व होता है वो अगरवरा, कचोरा पाटी एवं राकिरा परगना के गांव के लोग ही इसमें बनाते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ रथ बनाने के वाले जो बढ़ई होते हैं वो झार उमराव गांव के होते हैं, और रथ बनाने वाले जो लोहार होते हैं वे बेड़ा उमर गांव के होते हैं, ठीक है। और रस्सी खींचने वाली जो रस्सी बनाई जाती है वो करंजी, बेलाबाव और केशपाल ग्राम के निवासी लोग बनाते हैं, ठीक है। तो ये इस चीज़ में ध्यान रखिए, ये है पाट यात्रा जिसमें भाई इस जो मेला मतलब जो रथ बनाने का तैयारी जो है पाट यात्रा से ही किया जाता है, ठीक है। उसके बाद दूसरा जो रस्म होता है दोस्तों वो प्रथ, उसको सॉरी जो प्रथम कार्यक्रम है क्या है, पाट यात्रा है, लेकिन प्रथम रस्म अगर पूछा जाए तो काछी गादिन कहा जाता है। क्या कहा जाता है प्रथम रस्म, तो वो है रस्म काछिन गादिन, ठीक है, काछिन गादी। तो इसमें जो है काछिन देवी को गद्दी पर प्रदान किया जाता है। और काछिन किस तरीके से उनको मिलता है कि जो बस्तर का दशहरा में निर्विघ्न समाप्त होने पर जो है अपना आशीर्वाद सम, जो महरा समुदाय के इष्ट देवी जो काछिन माता है उनकी काछिन गुड़ी तक ले जाते हैं। इस गुड़ी में उसी नौ वर्ष तक की निगरानी किसी कुमारी कन्या के ऊपर सवार होती है और उसी कन्या को ही क्या मान लिया जाता है, काछी गादिन मान लिया जाता है, और उसी को पूजा करके दशहरे का जो है प्रारंभ किया जाता है, ठीक है। उसी के बाद दोस्तों अगर हम लोग बात करें तो इसकी अंतिम रस्म जो होती है मुरिया दरबार का आयोजन होता है। क्या अंतिम दरबार जो होता है वो मुरिया रस्म होता है। तो मुरिया रस्म में क्या होता है कि यह जो मनाया जाता है अश्विन शुक्ल दशमी को मनाया जाता है। इस दिन क्या होता है कि सिंहासन में जो सिंहासन में है जगदलपुर के जो राजा हैं उनके द्वारा जो सिंहासन पर बैठा जाता है और आदेश सुनाने की तरह ही इसमें ग्रामवासियों की समस्याओं को सामान्य तौर पर चर्चा एवं निवारण किया जाता है, ठीक है। दरबार है मतलब क्या होंगे, वहाँ पास आसपास के गाँव की समस्याओं को सुनेंगे।
ठीक है, तो इसमें बहुत सारे पर्व आपको देखने को मिलेगा। जैसे स्टार्टिंग मैंने बता दिया पार यात्रा से होता है, ठीक है। पहला क्या था, पार यात्रा था, दूसरा क्या था, काछिन गादिन, और तीसरा क्या है, जोगी बिठाना। मतलब इसमें क्या करेंगे, एक जोगी को क्या करेंगे, बैठाएंगे और बाद में जोगी को उठाना भी है, ठीक है। तो जोगी बैठाना होता है। उसके बाद है रथ परिक्रमा, चौथा में रथ परिक्रमा, तो रथ को घुमाया जाता है। उसके बाद जोगी को उठाया जाता है पाँचवें नंबर पर। उसके बाद क्या है, मालवी परघाना, मतलब उनको परघाया जाता है छठवें नंबर पर। सातवें में क्या होता है, भीतर रैनी, उसी तरीके से दोस्तों बाहर रैनी, मतलब रैनी जो होती है उनका, ठीक है, और उसी तरीके से क्या होता है इसमें होता है, ठीक है। और ये रैला पूजा क्यों इंपॉर्टेंट है भाई, क्योंकि रैला पूजा जो है इसमें रैला जो है अन्नम देव की जो बहन थी, कौन, रैला देवी, तो वो है इन्हीं के याद में है जो है बस्तर के दशहरे में इनका जो है पूजा किया जाता है, ठीक है। तो ये थी दोस्तों बस्तर का दशहरा, यहाँ से इंपॉर्टेंट है, बहुत बड़ा प्रश्न जो है पूछा जाता है, बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, किस जनजाति का पारंपरिक कार्य लोहे से संबंधित है? तो लोहे का कार्य कौन करते हैं, लोहार करते हैं। तो भाई ऑप्शन में देखने को मिल रहा है क्या, नहीं दिख मिल रहा है ना, तो ऑप्शन तो हमको बताना है, कोरकू है, खैरवार है, अगरिया है और कमार है। तो कोरकू जनजाति क्या करती है, तो कोरकू जो जनजाति है जो जमीन खोदने का काम करता है, कोरकू मतलब कोड़ना, ठीक है। तो कोरकू। खैरवार जनजाति क्या करती है, कत्था निकालती है और अधिकतर यह बिलासपुर में पाए जाने वाले जो है जनजाति है। अगरिया, अगरिया मतलब क्या होता है दोस्तों, आग से संबंधित, आग में कौन काम करता है, लोहे वाले, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, अगरिया इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और कमार क्या काम करते हैं, तो कमार व्यक्ति जो हैं वो दोस्तों बांस शिल्पकला में निपुण होते हैं, बांस से रिलेटेड ये कार्य करते हैं, ठीक है। और इनकी जो निवास स्थान अगर बात करें तो गरियाबंद जिला इसका क्या है, निवास स्थान है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा जनजाति नृत्य उत्तरी छत्तीसगढ़ से संबंधित नहीं है? तो छत्तीसगढ़ से संबंधित जो नृत्य नहीं है वो कौन सा नहीं है, तो थापटी, थापटी, सैला, सरहुल, दमनच या फिर डंडारी। तो थापड़ी जो नृत्य है दोस्तों कोरकू जनजाति द्वारा किया जाता है, सैला आपको पता होगा, ठीक है। सरहुल नृत्य जो है दोस्तों उरांव जनजाति द्वारा किया जाता है, कोरवा जो है दोस्तों कोरवा जनजाति द्वारा दमनज नृत्य किया जाता है और कोरकू जनजाति द्वारा ही दंडारी दंडारी नृत्य किया जाता है। तो सामान्य तौर पर सभी के सभी जो है उत्तर में किया जाता है, लेकिन दक्षिण में भी दंडारी नृत्य जो है किया जाता है। तो ये दंडारी नृत्य जो है दोस्तों बस्तर क्षेत्र में भी किया जाता है और चूंकि ये होली के पर्व पर भी किया जाता है इसलिए क्या हो जाएगा, इससे संबंधित जो नहीं है वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फाइव हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ में शिक्षा शास्त्री जे योगानंदम द्वारा स्थापित संस्था का नाम क्या है? तो जे योगानंदम के द्वारा स्थापित जो संस्था है वो कौन सा है, छत्तीसगढ़ महाविद्यालय, दुर्ग महाविद्यालय, राजकुमार कॉलेज या फिर संस्कृत महाविद्यालय। तो दोस्तों जो छत्तीसगढ़ महाविद्यालय की जो स्थापना की गई है वो योगानंदम, जे योगानंदम के द्वारा किया गया है। तो छत्तीसगढ़ जे योगानंदम महाविद्यालय के नाम से भी इनको जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर अ इज क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ जनगणना 2011 में महिला साक्षरता का निकटतम प्रतिशत कितना है? तो छत्तीसगढ़ 2011 में महिला साक्षरता का जो जनसंख्या का प्रतिशत है वो लगभग 60% के आसपास है। तो ऑप्शन नंबर जो अ है वो क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि दोस्तों इसमें प्रतिशत में जनसंगणना से रिलेटेड बहुत सारे प्रश्न जो है पूछे जाते हैं, ठीक है। अभी जो है वर्तमान में 2021 की जनगणना की तैयारी की जा रही है और जैसे उसका आएगा फिर डेटा भी और भी काफ़ी बढ़ जाएगा, ठीक है। तो लास्ट बार इसको याद कर लीजिए एक अच्छे से, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। छत्तीसगढ़ में प्राकृतिक एवं योग महाविद्यालय मतलब योग विज्ञान का महाविद्यालय कहाँ स्थित है? तो छत्तीसगढ़ में एक ही योग प्राकृतिक रूप से एवं योग विज्ञान का महाविद्यालय स्थित है। कहाँ स्थित है? नागपुर में, नागपुरा में, पेंड्रा में या फिर भिलाई में। तो दोस्तों नगपुरा क्यों क्षेत्र फेमस है आपको पता होगा कि यहाँ पार्श्वनाथ का जो संस्था है इसलिए क्या है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और नगपुरा कौन से जिले में आता है? तो ये दुर्ग जिले के अंतर्गत आता है, ठीक है। चूंकि हम प्रश्न देख रहे हैं प्राकृतिक एवं योग विज्ञान महाविद्यालय कहाँ स्थित है, तो ये भी दुर्ग में ही स्थित है। तो भाई तो यहाँ पर दुर्ग तो ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा है, भिलाई, ठीक है। तो भिलाई नगर में क्या है वो स्थित है। तो ऑप्शन नंबर ड क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। गौर नृत्य किस जनजाति से संबंधित है? तो गौर जो नृत्य है किससे संबंधित है? गोंड से, अभुज माड़िया से, दंडामी माड़िया से या फिर मुरिया से। तो इसके लिए राइट आंसर जो हो जाएगा दंडामी माड़िया इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। जिसमें बड़े बड़े जो भैंस का सींग होता है उनको लगा करके नृत्य किया जाता है, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बस्तर बैंड के संयोजक हैं, तो भाई बस्तर बैंड के जो संयोजक है अनूप रंजन पांडे, लाल जगदलपुरी और देवाशीष या फिर देवी लाल। तो इसके लिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? अनूप रंजन पांडे इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन और इस वीडियो का दोस्तों अंतिम प्रश्न, खिनवा किस अंग का आभूषण है? तो खिनवा जो है किस अंग का आभूषण है? कान का, नाक का, गला का, हाथ का। भाई खिनवा को कहाँ पहना जाता है? इसको नाक में पहना जाता है। तो इसके लिए बा ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, अगर आप ऐसा सोच रहे हो तो बिल्कुल गलत सोच रहे हो। तो इसमें क्या हो जाएगा, खिनवा को कान में पहना जाता है, समझ गए, बिल्कुल सही। तो ठीक है, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा और जो चीज़ नहीं समझे हो नीचे कमेंट बॉक्स में दोस्तों जरूर बता दीजिएगा, ठीक है। और इसी तरीके चैनल के साथ जुड़े रहिए। जो स्टूडेंट नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आता है ज़रूर ऑन कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगता है ज़रूर लाइक कर दीजिए। और प्लेलिस्ट में दोस्तों आपके लिए बहुत सारे वीडियोस हैं, आप उसको ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तो मुझे दीजिए इजाज़त, take care, all the best, जय हिंद।